आजकल आपको आए दिन GIFT City में होने वाले डेवलपमेंट्स की खबर सुनाई देती होगी। हमारे इंफ्रा न्यूज़ में भी आपको कई बार GIFT City में होने वाले इन्वेस्टमेंट्स, लैंड एक्विजिशन और कंस्ट्रक्शन के बारे में सुनने मिलता है। अब GIFT City या Gujarat International Finance Tec-City Bharat के उज्जवल भविष्य का प्रतीक है, क्योंकि इसे भारत सरकार सिंगापुर या दुबई जैसे सिटीज से कम्पीट करवाने के हिसाब से बनवा रही है। पर अगर हम 10 साल पहले की बात करें तो हमारे करंट फाइनेंशियल कैपिटल Mumbai के लिए भी गवर्नमेंट्स यही कहती थी। Mumbai के पूर्व मुख्यमंत्री देवेंद्र फडणवीस ने बीकेसी के जैसे ही 10 और बिजनेस डिस्ट्रिक्ट्स Mumbai के अंदर बनाने की बात की थी और Mumbai, London, Hong Kong, New York, Singapore जैसे ग्लोबल फाइनेंशियल सिटीज की लिस्ट में इसे ऐड करने की बात की गई थी, जहां पर दुनिया भर के फंड मैनेजर्स, वेल्थ एडवाइजर्स और बैंकिंग टाइकून्स इंडिया में Mumbai को अपना बेस चूज करके यहाँ पर अपना काम करेंगे और कैपिटल यहाँ पे मूव होगा, ऐसा कहा गया। लेकिन फिजिकल infrastructure के अपार्ट कई दूसरी चीजें भी होती है, लेकिन अब प्रायोरिटीज चेंज हो गई है राष्ट्रीय स्तर पे। अभी फिलहाल भले ही Mumbai पूरी दुनिया के लिए भारत के फाइनेंस मार्केट में घुसने का दरवाजा है, पर आज GIFT City को भारत के फाइनेंस मार्केट का दूसरा या नया दरवाजा बनाने की बात चल रही है। तो क्या GIFT City सच में Mumbai के दरवाजे को बंद कर देगी और क्या आने वाले युग में भारत का फाइनेंशियल कैपिटल कहलाएगी? जानते हैं इस वीडियो में। पर आगे बढ़ने से पहले अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज सब्सक्राइब कीजिए। आप में से अप्रॉक्सीमेटली 30 टू 40% लोग ही जो वीडियोस देखते हैं वो सब्सक्राइब करते हैं चैनल को, और हम तीन लोग महीने में तकरीबन 60 वीडियोस बनाने की कोशिश करते हैं और आप लोगों की सब्सक्रिप्शन से ही हमें बहुत ज़्यादा सपोर्ट मिलता है, तो सब्सक्राइब जरूर करना। इस वक्त GIFT City अच्छे से रेडी भी नहीं हुआ है, वह सिर्फ कुछ ऑफिशियल वर्किंग स्ट्रक्चर्स बने हैं, पर फिर भी GIFT City ने Mumbai में आने वाली कई इन्वेस्टमेंट्स को अपनी तरफ खींच लिया है, जैसे कि कई इंटरनेशनल financial institutions GIFT City में अपनी शाखाओं या सब्सिडरियों का संचालन कर रहे हैं। इसमें Standard Chartered, DBS, Bank of America इन जैसे नाम भी शामिल हैं, जो GIFT City में व्यापारिक सेवाएं प्रदान कर रहे हैं और विश्व के अलग-अलग इन्वेस्टमेंट्स को यहाँ पर ले आ रहे हैं। और अगर GIFT City नहीं होता तो ये जो अलग-अलग टाइप के इन्वेस्टमेंट्स हुए हैं ये प्रोबेबली Mumbai में ही होते। अगला जो मेजर हिस्सा GIFT City को चला गया वो था international financial services centre IFSC। GIFT City को एक अंतर्राष्ट्रीय वित्तीय केंद्र के रूप में डिजाइन किया गया है, जिसमें फाइनेंशियल सर्विसेज को प्रोवाइड करने के लिए टैक्स इंटेंसिव जैसी विभिन्न सुविधाएं भी उपलब्ध है। कुछ कंपनीज ने GIFT City में अपने कार्यालयों को शिफ्ट किया है या एक्सपांड किया है ताकि वो इसके बेनिफिट्स को ले सके और इंटरनेशनल व्यवसाय के जो अवसर है उनका लाभ उठा सके। अब आपको ये जानकर आश्चर्य होगा कि आईएफएससी असल में Mumbai में बनने वाली थी। साल 2007 में Mumbai के अंदर एक आईएफएससी डेवलप करने का फैसला लिया गया था। इस पर स्टडी करने के लिए इंडस्ट्रियलिस्ट पर्सी मिस्त्री को लीडरशिप में एक high powered expert community setup करने का पावर दिया गया था और ये कम्युनिटी सेटअप भी हुई, जिसमें Mumbai में आईएफएससी बनाने के लिए फिजिबिलिटी स्टडी की गई और साथ साथ सेटअप करने के लिए जो जरूरी चीजें हैं उनको भी एनालाइज किया गया। पर ये कम्युनिटी की रिपोर्ट Mumbai तक लिमिटेड नहीं थी, बल्कि इस रिपोर्ट का ये कहना था कि Mumbai में बहुत सारे डेवलपमेंट्स करने की जरूरत थी आईएफएससी को बनाने के लिए, पर बेंगलुरु और अहमदाबाद जैसे सिटीज में वर्ल्ड क्लास फाइनेंशियल सेंटर्स बन सकते थे बिना ज्यादा invesment के। सेंट्रल गवर्नमेंट ने इन दूसरे सिटीज के अंदर आईएफएससी को बनने से रोकना नहीं चाहिए ऐसा कहा गया। और अब इस रिपोर्ट के बाद में Mumbai में आईएफएससी बनने का दावा सिर्फ दावा रह गया और आज आईएफएससी एक्चुअल में Gujarat के GIFT City में बन रहा है। नेक्स्ट है technology and fintech companies. GIFT City में टेक्नोलॉजी और फिनटेक कंपनीज के लिए अवसर प्रदान करने का लक्ष्य था। यहाँ कुछ टेक्नोलॉजी कंपनीज और फिनटेक स्टार्टअप्स आई जो Gujarat की GIFT City के अंदर इकोसिस्टम बनाने की शुरुआत कर चुके हैं और गवर्नमेंट इसको बढ़ाने के लिए मदद कर रही है। कुछ दिन पहले ही गूगल ने भी अपना global fintech operation GIFT City में ओपन करने का डिसीजन लिया, जो कि मोस्टली Mumbai या बेंगलुरु जैसे शहर में जाना चाहिए था, गुड़गांव में जाना चाहिए था, लेकिन ये GIFT City में गया। यहाँ पर कई IT companies back office operations खोलने के लिए भी अपने लोकेशंस ओपन कर रही है और यहाँ पर अभी काफी लोग काम भी करते हैं। Data processing, compliance, risk management, customer service, इन जैसी चीजें भी आज Mumbai जैसे शहरों से शिफ्ट होते हुए दूसरे शहरों में जा रही है, जिसके अंदर GIFT City में से बहुत सर्विसेज जा रही है। कॉम्पिटिटिव इंडस्ट्री होने की वजह से ये मेजर बात है। Mumbai के लिए एफडीआई लाना धीरे धीरे मुश्किल होते जा रहा है, लेकिन जो सबसे बड़ा थ्रेट Mumbai के अंदर आता है GIFT City की वजह से वो है यहाँ के स्टॉक एक्सचेंजेस। GIFT City में national stock exchange of India NSE की एक सब्सिडरी खुली है, एनएसई आईएफएससी लिमिटेड, और इसको स्थापित किया गया GIFT City के अंदर इंटरनेशनल मार्केट्स को चलाने के लिए या international equity derivatives, currency, commodities जो बेसिकली स्टॉक मार्केट और उसके दूसरे अलग अलग आप कह सकते हो पहलू है, इनको ऑपरेट करने के लिए। और यहाँ पे कुछ हद तक इसका काम अच्छे से चल भी रहा है। पर एनएसई खुद Mumbai के बीकेसी में स्थित है, इसका हेडक्वार्टर भी Mumbai में है, तो ये क्या जायज है कि एनएसई अपने इंटरनेशनल आर्म को Mumbai के बाहर शिफ्ट करे? अब ये बात जो है आप लोग कमेंट्स में डिस्कस कर सकते हो, लेकिन ये हुआ है। अब एनएसई आईएफएससी से बढ़कर भी एक अपॉर्चुनिटी ऐसी है जो Mumbai से दूर लेके गई है, और वो है आईएनएक्स या India international exchange IFSC limited. साल 2017 में GIFT City में शुरू हुआ इंडिया आईएनएक्स इस वक्त सबसे तेजी से ग्रो हो रहा है। भारतीय स्टॉक एक्सचेंज और इंटरनेशनल इन्वेस्टमेंट्स को Mumbai से GIFT City में शिफ्ट होने के लिए जो एक बहुत बड़ा कारण है वो आईएनएक्स ही है। इंडिया का पहला इंटरनेशनल स्टॉक एक्सचेंज आईएनएक्स है, और उससे बड़ी बात यह है कि इंडिया आईएनएक्स असल में बीएसई या बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज की एक सब्सिडरी का इंटरनेशनल आर्म है, यानी कि इंडिया का एक स्टॉक एक्सचेंज जहां पर इंटरनेशनल कंपनी ट्रेड कर सकती है, जो Mumbai के बीएसई का हिस्सा है, लेकिन बना है GIFT City के अंदर अपना काम भी कर रहा है और financial hub होने के बावजूद ये हो रहा है। ये स्टॉक एक्सचेंज धीरे धीरे बड़े बड़े कंपनीज को अपना हिस्सा बना रहा है और इसके कारण भारत में आने वाले जितने इंटरनेशनल इन्वेस्टर्स है, उनको अगर इंडियन कंपनीज के अंदर डायरेक्टली इन्वेस्ट करना है, बेसिकली डायरेक्टली स्टॉक ही खरीदना है, तो उनको GIFT City के इन एक्सचेंजेस में से खरीदना बेस्ट ऑप्शन निकल कर आता है, जिसके कारण जो एफडीआई है वो डायरेक्टली किसी कंपनी के बैंक अकाउंट में आने के बदले शेयर्स के रूप में डायरेक्टली GIFT City के जरिए कंपनीज खरीद सकेगी। और अभी हो भी ऐसा रहा है कि भारत में ज्यादातर स्टार्टअप्स को जो फंडिंग या फॉरेन वेंचर कैपिटलिस्ट के द्वारा मिला हुआ पैसा है वो इंडिया आईएनएक्स के GIFT City के अंदर होने वाले प्रोसेसेस के थ्रू मिलता है और ये भी इंडस्ट्री धीरे धीरे शिफ्ट होते जा रही है। अब आपको ये जरूर अजीब लग रहा होगा कि बीएसई जैसे एशिया के सबसे पुराने स्टॉक एक्सचेंज को मैं आईएनएक्स जैसे न्यूली इनॉग्रेटेड स्टॉक एक्सचेंज से कंपेयर क्यों कर रहा हूँ, तो ये बात सच है कि दोनों के वॉल्यूम्स और पैसों के लेन देन के अंदर अभी भी जमीन आसमान का फर्क है, इनफैक्ट उससे भी ज्यादा फर्क है। लेकिन कुछ सालों के बाद में ऐसा हो सकता है कि देश के अंदर आने वाली ज्यादातर इंटरनेशनल इन्वेस्टमेंट्स यही से हैंडल हो। इसके अलावा कई ऐसे फीचर्स भी है आईएनएक्स के अंदर जो कि अभी ये नॉर्मल स्टॉक एक्सचेंजेस में नहीं है, जैसे कि ये स्टॉक एक्सचेंज हफ्ते में छह दिन डेली 22 घंटों तक ऑपरेट करता है, जिसके कारण अलग अलग टाइम जोन में जो इन्वेस्टर्स है वो यहाँ पर आके इन्वेस्ट कर सकते हैं। बीएसई एनएसई की जो Mumbai ब्रांचेज है वहां पर ये नहीं होता। आईएनएक्स अपने ऑपरेशंस को पहले साल में ही 10 बिलियन डॉलर्स के क्यूमुलेटिव ट्रेडिंग वॉल्यूम को अचीव कर चुका था और ऑपरेशंस के दूसरे साल 2019 में 20 बिलियन डॉलर पे ये पहुंच गया, यानी डबल हो गया। और यही ग्रोथ अगर चलती रही तो ये ज्यादा दूर नहीं है एक बड़ा स्टॉक एक्सचेंज बनने से। रशिया के मॉस्को के एक्सचेंज ने भी साल 2018 में एक एमओयू साइन किया, जिसके अनुसार वो अपने ट्रेडिंग सिस्टम्स को कनेक्ट करेंगे GIFT City के आईएनएक्स के साथ में, जिसके कारण यहाँ पर और ऑप्शंस ओपन हो गए थे इन्वेस्टर्स को इन्वेस्ट करने के लिए। अब ये जो ऑन पेपर अचीवमेंट है ये काफी बड़ी लगती है, लेकिन बीएसई के अंदर करीब करीब 3.8 ट्रिलियन डॉलर्स का मार्केट कैपिटलाइजेशन है। इसका मतलब है डबल भी अगर होता रहा तो भी आईएनएक्स को 20-30 साल का समय लगेगा आज के बीएसई के साथ में कॉम्पीट करने। लेकिन अनोखी बात यह है कि ये जो थोड़ा बहुत भी कॉम्पिटिशन हो रहा है ये एक ऐसे प्लान सिटी के अंदर हो रहा है जो लिटरली कुछ एकड़ में हैंडफुल ऑफ बिल्डिंग्स में आज के डेट में बसी हुई है। और ये जो रीजंस मैंने आपको बताए वो Mumbai को ओवरटेक ये सिटी कर सकती है इस तरीके से बताने वाले रीजंस थे। लेकिन कुछ ऐसी चीजें भी है जो Mumbai को अभी भी अपने पोजीशन को बरकरार रखने के लिए मदद करेगी। पहला है कि ये एक हाई प्रोजेक्ट है। अब आप सब अपने स्टेट्स में चल रहे प्रोजेक्ट्स को जानते होंगे जहाँ GIFT City जैसे बिजनेस को बनाया जा रहा है। इन स्टेट्स में GIFT City में एक फर्क ये है कि GIFT City को सेंट्रल गवर्नमेंट का सपोर्ट है, जबकि ज्यादातर स्टेट्स के अंदर बनने वाले नॉर्मल सिटीज को सिर्फ स्टेट गवर्नमेंट ही पुश कर दिया। और आप जानते हो कि पॉलिटिकल विल यहाँ पर बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है और वो बहुत मिलती है GIFT City को, और इसके लिए ज्यादा तेजी से हो रहा है। लेकिन इसके कारण ये भी है कि प्रोजेक्ट अपने रियल वैल्यू से ज्यादा वैल्यू पर बोला जा रहा है और यहाँ पर कई जो डेवलपमेंट्स है वो केंद्र सरकार के पुश की वजह से आ रही है, नेचुरल पुश की वजह से नहीं, और ऑर्गेनिक ग्रोथ ये नहीं है। इसके कारण अगर ये ग्रोथ एक्चुअल में सस्टेन नहीं हो पाई तो उसके बाद में जो इन्वेस्टमेंट का सिलसिला शहर के अंदर हो रहा है, वो स्लो डाउन होते हुए नजर आएगा, जबकि Mumbai में ये कोई मसला नहीं है। दूसरा है महाराष्ट्र गवर्नमेंट। हम सभी ने देखा है कि महाराष्ट्र गवर्नमेंट पिछले कई सालों से इंफ्रा डेवलपमेंट के प्रोजेक्ट्स को महाराष्ट्र से गुजरात में शिफ्ट होते हुए देख के आई है और इतने अपॉर्चुनिटीज को लूज करने के बाद में Mumbai के फाइनेंशियल कैपिटल होने का ताज वो खोना नहीं चाहेगी और इसके लिए गवर्नमेंट ने भी कुछ चीज़ें करना शुरू की है। Mumbai के पास के नवी Mumbai के पास में नैना या Navi Mumbai airport influence notified area बन रहा है, जो कि एक सिमिलर तरीके से काम करेगा। महाराष्ट्र गवर्नमेंट इस प्रोजेक्ट को भी बिना डिले के करने का डिसीजन लिया है और ऑलरेडी नैना का काम ठीक से शुरू होने के पहले ही बड़े बड़े इन्वेस्टमेंट्स यहाँ पर बन रहे हैं। तीसरा रीजन है स्टेबल इकोनॉमी। आज Mumbai एक बहुत बड़ी एस्टेब्लिश्ड इकोनॉमी है, दुनिया के कई सारे फाइनेंशियल एंटिटीज यहाँ पर लोकेटेड है, इसकी इकोनॉमिक मोनोपोली हटाना आसान नहीं। हालांकि Mumbai खुद कोलकाता को रिप्लेस करके देश का इकोनॉमिक पावर हाउस बना है, पर आपको समझना ही होगा कि कोलकाता जैसा हाल Mumbai का नहीं हो सकता, एटलीस्ट आज के एनवायरनमेंट के साथ में। नाइनटीन सिक्सटीज में नक्सलाइट एंड मार्क्सिस्ट पावर्स के कारण जो है कोलकाता का डाउनफॉल आया और Mumbai का ग्रोथ जो है नेचुरली उसको ओवरटेक कर गया। सेम चीज Mumbai और अहमदाबाद या Mumbai एंड गुजरात के बीच में होना पॉसिबल नहीं। चौथा कारण है गुजरात एक ड्राई स्टेट है। अब कई लोग इसको बहुत बड़ा रीजन नहीं समझते, लेकिन आज भी गुजरात के अंदर आप जो है अल्कोहल डायरेक्टली खरीद नहीं सकते, वहां पर अल्कोहल बैंड है और इंटरनेशनल ट्रेड रिलेशंस के दौरान ये दिक्कतें पैदा कर सकता है कई इंडस्ट्रीज के लिए, स्पेशली हॉस्पिटैलिटी के लिए भी और दूसरे तरीकों से भी। अगर इंटरनेशनल फर्म्स यहाँ पर आ रही है तो ऑब्वियसली कुछ चीज़ों की रिक्वायरमेंट होगी, चाहे वो नॉनवेज फूड क्यों ना हो। अब ये सबसे छोटा इशू है, लेकिन ये चीज़ भी कहीं ना कहीं पर दिक्कत प्रोड्यूस कर सकता है। अगर कंक्लूजन में बात करें तो नेशनल पॉइंट ऑफ व्यू से बोलूँ तो अच्छा होगा कि कुछ इन्वेस्टमेंट्स Mumbai की जगह GIFT City जाए, क्योंकि Mumbai को उसके बाद में सस्टेनेबल और एक स्टेबल ग्रोथ पाने का मौका मिलेगा, जबकि जो ओवरबर्डन इंडस्ट्रीज ऑफ Mumbai है इनको भी थोड़ी राहत मिलेगी। पॉपुलेशन देश की जो घूम फिर के Mumbai में आती है हाई पेइंग जॉब्स के लिए, उनको एक दूसरा ऑप्शन भी नजर आएगा। डेवलपमेंट जरा स्प्रेड आउट होगा और अलग अलग डेवलपमेंट सेंटर बनने का इसका मतलब ये नहीं होता कि किसी और डेवलपमेंट सेंटर की ग्रोथ नेगेटिव होने लगे, बस ग्रोथ में भी स्लो डाउन नजर आ सकता है और इसके कारण GIFT City जो है आगे जाकर इन चीजों के लिए रीजन बन सकता है। बट जैसे मैंने कहा ये चीजें जो है इतनी ईजी भी नहीं। GIFT City को जो है सेंट्रल गवर्नमेंट का सपोर्ट भी है। GIFT City के अंदर फिलहाल जो ग्रोथ है वो काफी हद तक इनऑर्गेनिक है और बाकी कई स्टेट्स भी अलग अलग चीजें कर रहे हैं जो कि आगे जाकर खुद GIFT City के लिए कॉम्पिटिशन बन सकते हैं। आपको इसके बारे में क्या लगता है मुझे कमेंट्स में जरूर बताना और मिलेंगे अगले वीडियो में।